अपनी सुरिली आवाज से सबके दिलों पर राज करने वाली निहा ककड इंदिनों इंडियन आइडियल को जज़ कर रही है हाली में शो के दौरान निहा इमोशनल हो गई और उन्होंने अपनी जिंदगी से जुड़ा एक राज खोला निहा ने कहा कि मेरे पास सब कुछ है लेकिन आज भी मैं एक बात को लेकर बहुत परिशान रहती हूँ दरसल शो के दौरान अनुश्का नाम की कंटेंस्टेंट की पॉफॉर्मिस देखकर निहा भावख हो गए और कहा कि अनुश्का की तरह उन्हें भी एंज्जाइटी इशू रहते हैं उनका थाइरोड से पिड़ित होना भी उनके चिंतित रहने का मुख्य कारण है नेहा कहती हैं हाला कि मेरे पास सब कुछ है एक अच्छा परिवार, करियर लेकिन मेरी शारिरिक समस्या हमेशा मुझे बहुत परिशान करती है जिसके कारण मैं चिंताओं से घिरी रहती हूँ नेहा ककड अपनी दर्या दिली के लिए भी जानी जाती है नेहा अपने अच्छे व्यवहार को लेकर भी लोगों के दिलों पर राज करती है हाली में इंडियन आइडियल शो के दौरान ही उन्होंने इंसानियत का उधारन पेश करते हुए मशुहूर गीतकार संतोश आनंद की मदद की बतादे कि इंडियन आइडियल की टीम ने फेमस गीतकार संतोश आनंद को भी आमंतरित किया जिन्होंने अतीत में प्यारे लाल जी के साथ काम किया है उन्होंने शो के दौरान अपनी आर्थिक स्थिती के बारे में बात की जिसे सुनकर निहा इमोशनल हो गई निहा ने संतोश जी की मदद करते हुए उन्हें पांच लाख रुपे देने का फैसला किया बतादे की निहा ककड ने अपनी सिंगिंग से दुनिया भर में अपनी पहचान बनाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी लोग निहा की आवाज से प्यार तो करते ही हैं साथ में उनका प्यार भरा वेभार भी लोगों को काफी पसंद आता है निहा ने अपना बच्चपन काफी गरीबी में बिताया और आज जब वो किसी को मुश्किल में देखती है तो सबसे पहले मदद के लिए आगे आती है गितकार संतोष आनंद से पहले निहा ने कई लोगों की मदद की है निहा आज पॉलिवूर्ड वा बॉलिवूर्ड दोनों में अच्छा नाम कर रही है निहा के चाहने वालों की गिंती भी करोडों में है ये सब निहा की मिहनत का ही फल है नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टेग्राम को फॉलो पेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले